अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। आज मैं आपको बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी cake rusk के बारे में बताऊंगा। इसके इंग्रेडिएंट बाईस एग हैं, बाईस अंडे, वेट के हिसाब से वन के जी है और वन के जी बटर है, वन के जी शुगर है, वन के जी ही फ्लोर है। बेकिंग पाउडर ट्वेंटी फाइव ग्राम, कम भी कर सकते हैं, पंद्रह से ऊपर ऊपर डालना है। दस ग्राम सॉल्ट है। बेकिंग पाउडर और सॉल्ट को जो है आपने इसमें मैदे में मिक्स कर लेना है। सॉल्ट को भी मिक्स कर लें। अब आपके पास अगर हैंड ब्लेंडर है तो ठीक है, मेरे पास नहीं है, मैं बड़ी मशीन में, क्योंकि मैंने ज़्यादा बनाना है तो इसलिए मैं बड़ी मशीन यूज़ करता हूँ। हमारे कस्टमर थोड़े ज़्यादा हैं। ये वाला आपने उसमें लगाना है, बटर डाल दें इसमें। इसके बाद शुगर डाल दें। शुगर दानेदार है, नॉर्मल जो घर में होती है। दूसरी भी डाल सकते हैं आप, वो जल्दी उसमें जल्दी बन जाते हैं, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये ज़्यादा अच्छी रहती है बटर को थोड़ा, क्योंकि फ्लफ़ी करना होता है मशीन में। दूसरी भी हो जाती है वो भी, लेकिन इससे ज़्यादा अच्छा मतलब बटर वगैरह, बटर ठंडा होना चाहिए हो सके, क्योंकि गर्मी है। अंडे वन बाय वन इस तरह, जिस तरह मैं डाल रहा हूँ इस तरह डालने हैं। अंडे भी ठंडे हों, बटर भी ठंडा हो, सारी चीज़ें इसकी ठंडी होनी चाहिए गर्मियों में। टेम्परेचर का जो है इसका बड़ा ख्याल रखना पड़ता है। वो मिक्स होता जाएगा। जो पहले अंडे डाले हैं आपने वो मिक्स हो जाएं तो दोबारा डालने हैं। मैं बीच बीच में से वीडियोस को काट रहा हूँ। ये बिल्कुल आ, मतलब बटर जिस तरह सॉफ्ट क्रीम होती है ना, इस तरह बन जाता है, ये फ्लफ़ी हो जाता है। ये मैदा डाल डाल देना आपने, मिक्स हुआ हुआ है इसमें बेकिंग पाउडर और सॉल्ट है वो पहले से मिक्स हुआ हुआ है। और मशीन को भी चलाना है तो अभी स्लो चलाना है, पहले पहले स्लो चलाना है, फिर जब ये मैदा इसका बटर में थोड़ा मिक्स हो जाए तो इसको मीडियम स्पीड पे इसको करना है दोबारा मशीन को।
कलर वगैरह भी यूज़ हो सकता है। कुछ लोग येलो कलर डालते हैं। अगर येलो, अगर कलर वगैरह आपने डालना हो तो भी सॉल्ट नहीं डालना, या तो नहीं डालना या बहुत कम डालना है। ये बटर पेपर ट्रे में लगा लेने दो ट्रे से बनेंगे बड़ी ट्रे। बटर पेपर आपने ट्रे में लगा लेना है, दोनों में। ट्रे के अंदर कोई चीज़ लगा लें, ऑयल लगा लें या कुछ भी, फिर उसके ऊपर बटर लगा, बटर पेपर लगाना है आपने, वैक्स पेपर। दोनों ट्रे में मावा डाल लेना है और उसको पूरी ट्रे में फैला देना है। हाथ के साथ फैला लें या किसी नाइफ़ ले लें कोई। ट्रे का कोई मसला नहीं होता, बड़ी हो या छोटी। उसमें ऐसे एक इंच के हिसाब से ना ट्रे को ऐसे उंगली आप लगाएँगे ना, एक इंच से थोड़ा कम हो या एक इंच हो जाए, इतना जो है ये बैटर ना उसके अंदर होना चाहिए। केक की, cake rusk की मोटाई पे भी डिपेंड करता है, ये देखें इस तरह। आपने कितनी रखनी है, ज़्यादा रखनी है, कम रखनी है। कम रखें तो ज़्यादा बेहतर है, बेक अच्छा होता है। 160 डिग्री की हीट पे 40 मिनट 40-45 मिनट नज़र आ जाएगा। आप हाथ लगाएँ, जब केक स्पंज की तरह ऊपर आए तो वो पक जाता है। बेक हो गया। ट्रे ऊपर रखें क्योंकि केक घंटा एक बाहर आपने रखना है, ठंडा करना है उसको। दो घंटे रख लें या एक दिन पहले बना लें इसको। तो इसका पेपर उतारें। केक क्योंकि बहुत क्रिस्पी होता है ये, जब बेक होता है तब भी क्रिस्पी। ऑयल वाला जो केक होता है वो क्रिस्पी नहीं होता, उसमें लचक होती है। अब इसके ऊपर दोबारा दूसरी ट्रे रखें और इसकी साइड वही वाली कर लें। अब इसने इसको आपने cake rusk की तरह काटना है, जिस तरह केक रस आप शॉप से लेके आते हैं। साइज़ आप पे डिपेंड करता है, जितना मर्ज़ी कर लें, छोटा बड़ा जो भी साइज़ आप रखें। छुरी जो है ना, ये आरी वाली छुरी हो ना तो ज़्यादा बेहतर है, जिसको ये लगे हुए हैं। दूसरे से भी कट जाता है अच्छा, लेकिन ये हो तो ज़्यादा बेहतर है। इतने इतने पीस आपने काट लेने। ज़्यादा मोटाई, लंबाई की खैर है, ज़्यादा मोटाई जो है ना वो ज़्यादा ना हो, क्योंकि ड्राई फिर अच्छे नहीं होते।
थोड़े पतले रखने होते हैं ताकि जब ओवन में दोबारा भी 120 की हीट पे हमने डिग्री सेंटीग्रेड पे हमने इसको तकरीबन एक घंटा 45 मिनट दोबारा रखना है तो फिर वो खुश्क करने होते हैं ताकि जिस तरह भी एक केक है, ये सिर्फ एक केक है, इसमें आप अगर बटर क्रीम लगाएंगे तो इसका केक बन जाएगा। ट्रे में आप इसने, आपने इसने अभी मैंने एक जो ट्रे है वो काटी है, उसमें तो तकरीबन ढाई ट्रे निकली है उसी साइज़ की। एक ये रखी हुई है, एक वो रखी है, और थोड़ा सा और भी ये एक ट्रे नहीं काटी। इसको इसको मैं रख लूँगा, इसको जब दोबारा मुझे ज़रूरत पड़ेगी, चार पाँच दिन जितने दिन फ्रिज में रख लें आप, बाहर रख लें, गर्मियों में फ्रिज में ही रखना चाहिए। इसको भी ड्राई करना है 120 की हीट पे, पच्चीस, एक सौ बीस पच्चीस जितनी भी हो।